दोस्तों, अगर आपने अपने iPhone में मैसेजेस जो ऐप है उसकी नोटिफिकेशन को आपने बंद कर रखा है, कोई भी मैसेज आता है तो आपको उसकी नोटिफिकेशन नहीं दिखाता है क्योंकि आपने बंद कर दिया था। अब आप उसको ऑन करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे ताकि कोई भी मैसेज आए तो नोटिफिकेशन उसकी दिखाए आपको। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो जाना है अपने iPhone की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाएगा नोटिफिकेशंस का, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर नीचे की साइड ऐप्स की लिस्ट दिखा देगा। यहाँ पर आपको ढूंढना है मैसेजेस कहाँ पर है। ओके, मैसेजेस नाम से एक ऐप दिखेगा आपको, तो हम ढूंढ लेते हैं। ये रहा, आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करते ही आपको अलाउ नोटिफिकेशंस का ऑप्शन दिखाएगा। ये इस टाइप से बंद होगा, आप इसको क्लिक करके ऑन कर दीजिए। और यहाँ पर अलर्ट्स में तीन ऑप्शंस दिखा रहा होगा, तो जो जो ऑप्शंस चाहिए हो उन उनको सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे बैनर हो गया, नोटिफिकेशन सेंटर या लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन। ओके, तो जो नहीं चाहिए उसको क्लिक करके अनसेलेक्ट कर दीजिएगा, जो चाहिए उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा इस टाइप से। ओके, उसके बाद आपको नोटिफिकेशंस आने लगेंगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।